बिहार में शराबबंदी को लेकर मंगलवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने समीक्षा बैठक की थी, जिसके बाद वैशाली में मद्य निषेध मामला सबसे पहले दो अपराधियों को सजा सुनाई गई है। आरोपियों को पांच पांच साल के श्रमिक कारावास की सजा सुनाई गई, साथ ही एक एक लाख रुपए के जुर्माने की सजा सुनाई गई है। जुर्माने की राशि नहीं देने पर छह महीने की अतिरिक्त सजा का प्रावधान भी रखा गया। व्यवहार न्यायालय हाजीपुर अपर जिला और सत्र न्यायाधीश द्वितीय और विशेष न्यायाधीश उत्पाद उदय बंद कुमार ने अदालत ने दोषी करार दिया है और साथ ही राजीव कुमार राय और संजीत कुमार राय को पांच पांच साल की सश्रम कारावास की सजा सुनाई गई। साथ ही इस मामले में एक एक लाख रुपए के जुर्माने की सजा भी सुनाई गई है। कोर्ट ने अपने फैसले में यह भी कहा कि अर्थदंड के साथ ही राशि जमा नहीं करने पर छह महीने की अतिरिक्त कारावास भुगतना होगा। और इसे पूरे मामले पर विशेष लोक अभियोजक लक्ष्मण प्रसाद राय ने बताया कि मुख्यमंत्री की समीक्षा बैठक के बाद वैशाली जिले में ये पहली सजा है, जो कि निश्चित ही अवैध शराब के कारोबार से जुड़े धंधे वालों के लिए एक कड़ा सबक होगी। साथ ही निश्चित तौर पर सभी में इस सजा को लेकर अब डर भी व्याप्त होगा। उन्होंने साथ ही ये भी बताया कि जिले में मद्य निषेध से संबंधित मामलों की एक सूची बनाई गई है, जिसका स्पीड ट्रायल के जरिए जल्द निपटारा किया जाएगा। इसके तहत अब पूर्व में राधोपुर के दो मामलों का निपटारा हो चुका है। विशेष लोक अभियोजक लक्ष्मण प्रसाद राय का यह भी कहना है कि बहुत जल्द ही कोर्ट अन्य मामलों पर भी निपटारा कर सकती है। और बिहार में शराबबंदी की समीक्षा के अगले ही दिन राजधानी पटना के हड़ताली मोड़ पर देसी शराब की खेप को पुलिस ने जब्त कर लिया है। तस्कर एक ठेले पर देसी शराब की खेप लेकर जा रहा था और ट्रैफिक पुलिस ने उसे पकड़ लिया है। राजधानी पटना में चौक चौराहों पर सघन वाहन चेकिंग अभियान पटना ट्रैफिक पुलिस चला रही है। इसी दौरान आर ब्लॉक की तरफ से एक ठेले पर सफेद बोरे में देसी शराब की खेप को भरकर एक व्यक्ति वहां से ले जा रहा था और इसी दौरान मौके पर मौजूद ट्रैफिक पुलिस को शक हुआ और शक के आधार पर आरोपी को पकड़ लिया गया है। जब उस व्यक्ति के ठेले की रोक कर तलाशी की गई तो बोरे से सैकड़ों लीटर अवैध देशी शराब की खेप बरामद हुई। साथ ही मौके पर मौजूद ट्रैफिक कर्मियों ने इस पूरे मामले की जानकारी एसके पुरी थाने को दी। मौके पर पहुंची थाने की पुलिस ने तुरंत कार्रवाई करते हुए शराब की खेप को जब्त कर लिया और व्यक्ति को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी है। गिरफ्तारी के बाद से ही शराब तस्कर काशीराम ने बताया कि मरता क्या ना करता, इस धंधे के अलावा पैसे कमाने का दूसरा कोई उपाय नहीं था। काशीराम ने जानकारी दी कि पटना के पुनाईचक इलाके में बनी देसी शराब की खेप को लेकर वो पटना से बोरिंग रोड इलाके में इसकी सप्लाई करने जा रहा था। और साथ ही पूरी थाने के एसआई वशिष्ठ बताते हैं कि फ़िलहाल गिरफ्तारी आरोपी से पूछताछ की जा रही है और बताते चले कि दानापुर खंगौल से शाहपुर पुलिस ने भारी मात्रा में देसी और विदेशी शराब को जब्त कर लिया है। लाल रंग की चार चक्का प्याजो टेंपो से ब्लेडर्स पॉइंट और officer choice, royal stag, Tetra Pak जैसे विभिन्न ब्रांडों की करीब दो सौ इक्यावन लीटर विदेशी शराब को बरामद किया गया है। साथ ही शाहपुर थाना अंतर्गत दाऊदीपुर पेट्रोल पंप के सामने शत्रुघ्न राम राजीव नगर रोड पर नंबर तेईस पर किराए के मकान में एक शख्स रहता था, जिसे 140 लीटर देसी शराब के साथ गिरफ़्तार किया गया है।